तो दोस्तों सबसे पहले आता है कि वो सॉफ्टवेयर कौन सा है। तो दोस्तों जो मैं आज सॉफ्टवेयर आपको रिकमेंड कर रहा हूँ वो है OBS Studio. उससे अच्छा कोई भी free screen recorder नहीं है। सबसे बेस्ट से best free screen recorder OBS studio है, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने पीसी में OBS Studio को Download कर लेनी है। Download करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना है, गूगल क्रोम या कोई भी ब्राउजर जो आप यूज करते हैं उसे आप ओपन कीजिए और गूगल में सिंपल सा लिखिए आप OBS और एंटर कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको जो सबसे ऊपर में लिंक मिलेगा ओपन ब्रॉडकास्टर सॉफ्टवेयर OBS, इस पे आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, विंडो, मैक, लाइनक्स। दोस्तों मैं विंडो यूज कर रहा हूँ तो यहाँ पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। अगर दोस्तों आप मैक यूज कर रहे हैं तो आप इस पे क्लिक करेंगे और दोस्तों अगर आप लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम यूज करते हैं तो आप यहाँ क्लिक करेंगे। दोस्तों सबसे जो इम्पोर्टेंट बात है कि अगर आप विंडो 8, विंडो 8.1 या विंडो 10 यूजर हैं तभी दोस्तों आप OBS Studio को यूज कर पाएंगे। दोस्तों अगर आप विंडो 7 यूज करते हैं तो दोस्तों उसमें आप OBS install ना करें क्योंकि उसमें चलेगा नहीं, ठीक है। तो मैं विंडो 10 यूज करता हूं इसलिए दोस्तों मैं क्या करूंगा, यहाँ पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे क्लिक करते ही दोस्तों ये सॉफ्टवेयर पूछेगा कि आप इसे कहाँ Download करना चाहते हैं। तो यहाँ पे मैं डेस्कटॉप सेलेक्ट कर लेता हूँ और सेव पे क्लिक कर दूंगा। उसके बाद दोस्तों इस तरह से जो है ये सॉफ्टवेयर हमारे पीसी में Download हो जाता है। तो इस तरह से दोस्तों OBS Studio हमारे पीसी में Download हो जाता है, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा स्टेप है। चलिए आगे हम लोग सीखेंगे दोस्तों कि हम इसे इंस्टॉल कैसे कर सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों ये Download हो जाएगा। Download होने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक आइकन मिल रहा है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा शो इन फोल्डर, इस पे आपको क्लिक कर लेना है। दोस्तों ये सॉफ्टवेयर जहां भी Download हुआ होगा वहां पे आपको ये सेलेक्ट किया हुआ मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये Download हो गया है। तो दोस्तों अब हम लोग OBS को इंस्टॉल करेंगे। तो चलिए दोस्तों हम लोग सीखते हैं कि how to install OBS studio. तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, ये जो OBS studio setup जो हमारा Download हुआ है तो इस पे दोस्तों आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है रन एज एडमिनिस्ट्रेटर, इस पे आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पे यस और नो पूछेगा तो आपको यस कर देना है, ठीक है। यस करने के बाद दोस्तों यस करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक बटन मिलता है नेक्स्ट का, आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों फिर से आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है इंस्टॉल, इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। और इस तरह से दोस्तों आपके पीसी में OBS Studio install हो जाता है, ठीक है। दोस्तों जब ये आपके पीसी में इंस्टॉल हो जाएगा तो कुछ इस तरह का विंडो आपके सामने आएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है फिनिश, फिनिश पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप फिनिश पे क्लिक करेंगे तो ये फिर से जो है यस और नो कहेगा, तो आपको यहाँ पे यस कर देना है, ठीक है। जैसे दोस्तों आप यस पे क्लिक करते हैं तो ये आपके सामने ओपन हो जाता है। ओपन होने के बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ इस तरह का विंडो ओपन होता है, ठीक है। तो इस पे दोस्तों आपको दिमाग नहीं लगाना है, इसे आप यहाँ से कैंसिल कर देंगे, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों ये OBS Studio आपके पीसी में इंस्टॉल हो जाता है, ठीक है।
अब दोस्तों हम लोग बात करेंगे कि इसमें कौन कौन सी जरूरी सेटिंग हमें कर लेनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों जब हम ओबीएस को इंस्टॉल कर लेते हैं तो इसमें कुछ जरूरी सेटिंग करनी होती है। तो आइए दोस्तों हम लोग जानते हैं कि इसमें कौन कौन सी सेटिंग हमें कर लेनी चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले आप क्या करेंगे, इसे क्लोज कर लेंगे। क्लोज करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दो ओबीएस है। ये हमारा एक सेटअप है जो हमने इंटरनेट से डाउनलोड किया है। इसका काम हो गया है क्योंकि हमने इंस्टॉल कर लिया है। ये दोस्तों हमारा शॉर्टकट बन गया है, यानी कि ये हमारे पीसी में इंस्टॉल हो गया है। जब दोस्तों ये इंस्टॉल हो जाता है तो आपको क्या करना है, इस पर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है प्रॉपर्टीज का, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है कैपेबिलिटी, ठीक है, इस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे run this program as an administrator, यहाँ पे आपको चेक टिक लगा देनी है। उसके बाद दोस्तों आपको अप्लाई कर देनी है और ओके कर देनी है, ठीक है, ये आपको जरूर कर लेनी है। इतना कर लेंगे। इतना करने के बाद दोस्तों अब आप इसे ओपन कीजिए। ओपन करने के लिए दोस्तों आप इस पर डबल क्लिक करें। यहाँ पे दोस्तों यस और नो कहेगा तो आप यस कर देंगे, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आपके सामने ओबीएस ओपन हो जाता है, ठीक है। अच्छा, कई बार दोस्तों जब आप इसे फर्स्ट टाइम इंस्टॉल करते हैं, इसके बारे में आपको ज़्यादा नॉलेज नहीं है, तो कई बार दोस्तों इसमें बहुत सारी परेशानियां आती है, ठीक है। परेशानी क्या आता है, जैसे ये विंडो यहाँ पे आ जाएगा, कोई यहाँ आ जाएगा, कुछ चीज़ें जो है कुछ इधर आ जाएगा, ठीक है। तो ये सब परेशानी जो है आता है, ठीक है। कभी ये होगा कि ये हाइड हो जाएगा, यहाँ पे आपको कुछ दिखने ही नहीं लगेगा, मतलब इस तरह के बहुत सारी समस्या आती है दोस्तों। जब इसके बारे में हमें ज़्यादा नॉलेज नहीं होता है तो ये सारी दिक्कतें आती है। तो दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपको एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आपको व्यू का ऑप्शन मिल रहा है, व्यू में जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप डॉस में जाएंगे तो यहाँ पे देखिए सीन लिखा हुआ है। सीन्स पे अगर हम अनचेक कर देते हैं तो यहाँ पे देखिए यहाँ से जो है सीन ये हट गया, ठीक है। फिर हम यहाँ पे यहाँ दोस्तों हम डॉक्स में जाते हैं और यहाँ से हम सोर्स में अनचेक कर देंगे तो देखिए यहाँ से सोर्स गायब हो जाता है। फिर दोस्तों हम लोग व्यू में जाएंगे तो यहाँ पे डॉक्स में जाएंगे तो इस तरह से ऑडियो मिक्सर पे क्लिक करेंगे तो ऑडियो मिक्सर गायब हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ से क्या होता है कि ये व्यू में जाकर के जब आप डॉक्स में जाकर के और ये सारी चीजें आप छेड़ देते हैं तो ये कुछ इस तरह से हो जाता है, ठीक है। यानी कि बहुत सी चीजें जो है यहाँ से हट जाता है, ठीक है। जब दोस्तों ऐसा कभी हो जाता है तो आपको क्या करना है, व्यू टैब पे क्लिक करना है और डॉस में जाना है और यहाँ से दोस्तों आपको क्लिक कर करके इस तरह से सभी चीजों को यहाँ पे वापस ले आना है, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों आप इसे पकड़ के यहाँ पे आराम से छोड़ देंगे तो ये यहाँ पे लग जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, व्यू में जाना है और यहाँ पे आएंगे और यहाँ से दोस्तों आपको सोर्स भी यहाँ पे शो करा लेनी है, ठीक है। फिर आप व्यू में जाएंगे और फिर दोस्तों आप डॉक्स में जाएंगे और यहाँ से आप ऑडियो मिक्सर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऑडियो मिक्सर आ जाएगा। उसके बाद ये यहाँ रहता है तो यहाँ पे आप इसे ला करके छोड़ देंगे तो ये यहाँ पे आ जाएगा। ये कंट्रोल पैनल है तो इसे हम लोग यहाँ पे रख लेंगे। तो इस तरह से दोस्तों वापस इसे ला सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये सोर्स और ऑडियो मिक्सर एक ही में आ गया, तो हम लोग क्या करेंगे, इसे थोड़ा सा इस तरह से मूव करके यहाँ पे एडजस्ट कर लेंगे, ठीक है।
जब दोस्तों हम पहली बार OBS studio को यूज कर रहे होते हैं तो ये सारी समस्या आता है, तो इस तरह से दोस्तों आप इस समस्याओं को सॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों कई लोगों ने पूछा है कि सर हमारे ओबीएस में ये मिनिमाइज या मैक्सिमाइज या क्लोज बटन यहाँ पे शो नहीं हो रहे। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि आपको क्या करना है, व्यू टैब पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए फुल स्क्रीन इंटरफेस, इस पे हम क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे देखिए क्लोज करने का बटन या मिनिमाइज करने का बटन यहाँ पे शो नहीं होता है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, व्यू पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको फुल स्क्रीन इस पे क्लिक कर लेंगे तो यहाँ पे ये सभी बटन शो होने लग जाएंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे हम लोग इस तरह से, ठीक है, तो यही प्रॉब्लम होता है। तो आप इसे जो है एफ इलेवन प्रेस करके या यहाँ व्यू टैब पे क्लिक करके और यहाँ पे फुल स्क्रीन पे क्लिक करके इसे सही कर सकते हैं। चलिए इतना आपको समझ में आ गया। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग सीखते हैं कि रिकॉर्डिंग से पहले हम ओबीएस में क्या-क्या सेटिंग कर लें जिससे हम अच्छा रिकॉर्डिंग कर सकें। तो इसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिया गया है सेटिंग का, यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे एक सेटिंग का ऑप्शन है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। जैसे दोस्तों आप सेटिंग पे क्लिक करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे आपको कई सारी सेटिंग मिल जाती है। तो जनरल में दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, बिल्कुल जैसा है जो भी है आप ऐसे ही रहने दीजिए। स्ट्रीमिंग आपको करनी नहीं है तो आप इसको ऐसे ही रहने दीजिए। जब दोस्तों आप स्ट्रीमिंग करेंगे तो इसमें आप कुछ चीज़ें हैं जो कि मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि अगर आपको स्ट्रीमिंग करना है तो क्या-क्या सेटिंग करनी होती है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगला ऑप्शन आता है आउटपुट का। आउटपुट में आप जाएंगे, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सिंपल का ऑप्शन है, सिंपल पे आप क्लिक करेंगे और बाकी यहाँ पे जो भी है ऐसे ही रहने देंगे। और दोस्तों एक चीज ये आप कंफर्म कर लेंगे कि यहाँ पे वीडियो बिट रेट जो है 2500 केबीपीएस ही होनी चाहिए, ठीक है। इस तरह से ये सारी चीजें कर लेंगे। बाकी दोस्तों यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट चीज है वो ये है कि यहाँ पे एमकेवी वीडियो फॉर्मेट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि रिकॉर्डिंग फॉर्मेट एमकेवी है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे एमकेवी से हटा करके यहाँ पे एमपी फोर सेलेक्ट कर लेनी है, बाकी इधर कुछ भी नहीं करनी है, ठीक है। तो आउटपुट सेटिंग भी हो गया। और उसके बाद दोस्तों हम लोग आते हैं ऑडियो में, ठीक है। ऑडियो में हम लोग आएंगे और ऑडियो में आने के बाद दोस्तों यहाँ पे डेस्कटॉप ऑडियो जो है इसे आपको डिसेबल कर देनी है और डेस्कटॉप टू ऑडियो डिसेबल कर देनी है। माइक डिफॉल्ट ही रहने दीजिए, बाकी ये सारी चीज़ें ऐसे ही रहने दीजिए, ठीक है। और इधर आपको कुछ नहीं करनी है, सिर्फ डेस्कटॉप ऑडियो को आपको डिसेबल कर देनी है, ठीक है। चलिए अब हम लोग आते हैं वीडियो सेटिंग में। वीडियो में हम लोग आते हैं, हाई रेजुलेशन सेटिंग होता है ninety twenty into ten eighty, ठीक है, ये आप सेलेक्ट कर लेंगे। और आउटपुट अगर आपका पीसी थोड़ा सा अच्छे कॉन्फ़िगरेशन का है, प्रोसेसर अच्छा है, तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, नाइन्टी ट्वेंटी इंटू टेन एट्टी ही रखना है, ठीक है। बाकी फ्रेम रेट दोस्तों आपको थर्टी ही रखना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। बाकी चीज़ों को ऐसे ही रहने दीजिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम लोग आते हैं हॉट कीज में, हॉट कीज पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए कुछ ऑप्शन यहाँ पे आपको दिख रहे हैं, स्टार्ट रिकॉर्डिंग करने के लिए और रिकॉर्डिंग स्टॉप करने के लिए, ठीक है। इन दोनों कामों के लिए दोस्तों आपको हॉट कीज इसमें सेट कर लेनी है। जैसे कि मैं रिकॉर्ड करने के लिए यहाँ पे दे देता हूँ शिफ्ट वन, ठीक है, शिफ्ट वन से रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पे मैं दे देता हूँ शिफ्ट टू, शिफ्ट टू से जो है हमारा वीडियो रिकॉर्ड होना बंद हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से ये हमने शॉर्टकट डाल दिया है, ठीक है। बाकी चीजें आप देख लेंगे। और इतना करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, अप्लाई पे क्लिक कर देना है और ओके कर देनी है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों ये सारी चीजें हो जाएगा। इतना करने के बाद आता है दोस्तों कि हम इससे कंप्यूटर स्क्रीन कैसे रिकॉर्ड करें, यानी कि OBS studio से कंप्यूटर स्क्रीन कैसे रिकॉर्ड करें। तो इसके लिए दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे देखिए आपको जो है सोर्स में, ठीक है, और यहाँ पे देखिए प्लस आइकन है, तो दोस्तों आपको प्लस आइकन पे क्लिक करना है। प्लस आइकन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक सोर्स आपको दिख रहा है डिस्प्ले कैप्चर, डिस्प्ले कैप्चर पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको ओके कर देनी है। ओके करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है, बिल्कुल जैसा है वैसा ही रहने देंगे और यहाँ से आप ओके कर देंगे। ओके करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको क्या करना है, ये जो आपको विंडो दिख रहा है इस पे आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा ट्रांसफॉर्म का, ट्रांसफॉर्म में आएंगे और यहाँ पे थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलता है फिट टू स्क्रीन, इस पे आपको क्लिक कर लेनी है और यहाँ से दोस्तों इसे कर देनी है लॉक, ठीक है। दोस्तों ये वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए तो बिल्कुल रेडी हो गया है, ठीक है। लेकिन दोस्तों ऑडियो रिकॉर्डिंग के लिए भी दोस्तों इसमें कुछ सेटिंग आपको करनी होती है, ठीक है, यानी कि आपका ऑडियो एकदम क्लियर और अच्छे से रिकॉर्ड हो, इसके लिए दोस्तों आपको थोड़ी सी सेटिंग इसमें और करनी होगी, ठीक है। तो ऑडियो सेटिंग के लिए दोस्तों हम लोग क्या क्या कर सकते हैं, तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए आप अपने कंप्यूटर में आएंगे, ठीक है, और नीचे टास्क बार में आपको कुछ इस तरह का आइकन दिखेगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये साउंड का आइकन दिखेगा, इस पे आप राइट क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा साउंड का, साउंड पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा रिकॉर्डिंग का, रिकॉर्डिंग पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपने जो भी माइक कनेक्ट किया है, ठीक है, यहाँ पे जैसे कि अगर आपने कोई माइक्रोफोन कनेक्ट किया है तो आप इस पे क्लिक करके सेट इस पे क्लिक करके दोस्तों आपको सेट एज डिफॉल्ट माइक कर लेंगे, ठीक है। या अभी मैं माइक्रोफोन यूज कर रहा हूँ, यानी कि अभी मैं यूएसबी माइक यूज कर रहा हूँ, तो यहाँ पे देखिए मैंने इस पे क्लिक करके सेट एज डिफॉल्ट कर लिया है और ओके कर दिया है, ठीक है। एक ही बार दोस्तों आपको ये चीज करना है। दोस्तों अगर यहाँ से आपको ये ऑप्शन नहीं मिलता है, यानी कि यहाँ पे आप क्लिक करते हैं और यहाँ पे आपको यहाँ पे साउंड में जा करके और आप यहाँ पे रिकॉर्डिंग में जा करके ये ऑप्शन दोस्तों आपको अगर यहाँ नहीं मिलता है तो आपको क्या करना है, कंट्रोल पैनल ओपन कर लेना है, ठीक है। अपने laptop या कंप्यूटर में आपको कंट्रोल पैनल ओपन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है हार्डवेयर एंड साउंड का, ठीक है। दोस्तों अगर यहाँ पे इस तरह का आपको नहीं शो होता है तो यहाँ पे आप कैटेगरी पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे दोस्तों आप कैटेगरी सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे देखिए जब हम लोग लार्ज आइकन कर लेते हैं तो कुछ इस तरह का यहाँ पे चीजें दिखता है, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों हम लोग जब यहाँ से स्मॉल आइकन कर लेते हैं तो कुछ इस तरह की चीजें दिखती है, ठीक है।
तो यहाँ पे मान लिया जाए कि आपने यहाँ पे स्मॉल आइकन सेलेक्ट कर लिया, तो यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड का, साउंड पे आप क्लिक कर लेंगे, ठीक है। तो ये जो है आपको ऑप्शन यहाँ पे शो हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे देखेंगे कि आप जो भी माइक में बोल रहे हैं यहाँ पे ब्लिंक हो रहा है। अगर ये ब्लिंक हो रहा है तो इसका मतलब आपका माइक काम कर रहा है, ठीक है। और यहाँ पे इस तरह से ये सारी चीजें कर लेंगे, ठीक है। और दोस्तों आपको एक चीज ये भी ध्यान रखना है कि यहाँ पे ये जो आप माइक यूज करने वाले हैं, यहाँ पे रिकॉर्डिंग टैब पे आते हैं, तो यहाँ पे ये जो हम लोग माइक्रोफोन यूज कर रहे हैं इसका नाम क्या है, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है यूएसबी ऑडियो डिवाइस, ठीक है, माइक्रोफोन, ठीक है। ये आपको नाम याद रखना है। और ये नाम याद रखने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, OBS Studio में आना है। OBS Studio में आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक सेटिंग दिख रहा है ऑडियो सेटिंग का, ठीक है, आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। और यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्रॉपर्टीज का, यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रॉपर्टीज का ऑप्शन है, इस पे हम लोग क्लिक करेंगे। और यहाँ पे दोस्तों आपको कह रहा है डिवाइस सेलेक्ट करने के लिए, तो यहाँ पे आप डिवाइस सेलेक्ट कर सकते हैं, या आप जिस माइक्रोफोन से ये वीडियो रिकॉर्ड करना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पे मैं यूएसबी माइक यूज कर रहा हूँ तो यहाँ पे मैं यूएसबी माइक यूज करूंगा। अगर दोस्तों आप BOYA Mic यूज करते हैं तो यहाँ पे जो भी BOYA Mic का नाम होगा वो यहाँ पे शो हो जाएगा और आप अपना BOYA Mic यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे और ओके कर देंगे, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप यहाँ पे माइक सेट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे प्लस आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा एडवांस ऑडियो प्रॉपर्टीज का, इस पे आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ इस तरह का विंडो ओपन होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए वॉल्यूम में यहाँ पे आपको चेक टिक लगा देनी है, ठीक है। वॉल्यूम में यहाँ पे जो है परसेंटेज में यहाँ पे चेक टिक लगा देना है ताकि आपका जो आवाज हो वो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट यहाँ पे रिकॉर्ड होना शुरू हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको चेक टिक लगा देनी है और उसके बाद दोस्तों इसे क्लोज कर देनी है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप जो है बिल्कुल बेहतर क्वालिटी में अपनी वीडियो को रिकॉर्ड कर पाएंगे, ठीक है। दोस्तों अगर आप, आपके आसपास में बहुत नॉइस आता है या आपके आसपास में जो है बहुत शोर होता है और उसमें आपको वीडियो रिकॉर्ड करने में कुछ परेशानी आता है, तो दोस्तों आप अपने ऑडियो में कुछ फिल्टर अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको जो है सेटिंग वाले आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलता है फिल्टर का, फिल्टर पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको प्लस आइकन मिलेगा और यहाँ से दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से जो है नॉइस सप्रेशन, ठीक है, ये फिल्टर आपको ऐड करा लेनी है और यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ से दोस्तों आपको नॉइस गेट फिल्टर यहाँ पे ऐड करा लेनी है। और उसके बाद दोस्तों अगर आपकी आवाज़ थोड़ा सा कम रिकॉर्ड हो रही है तो यहाँ से आपको क्या करना है, प्लस आइकन पे क्लिक करके गेन फिल्टर यहाँ से ऐड करा लेंगे और यहाँ से गेन को थोड़ा सा क्या करेंगे, आप यहाँ से इस तरह से बढ़ा लेंगे। दोस्तों ये गेन आपको बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ाना है, मैक्सिमम जो है आपको दो डीबी तक ही बढ़ाना है, ठीक है, एकदम डेढ़ या दो ही डीबी तक आपको यहाँ पे गेन बढ़ाने हैं। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से इसे क्लोज कर देनी है, ठीक है। अब आता है कि हम कंप्यूटर स्क्रीन को कैसे रिकॉर्ड करें या पीपीटी कैसे रिकॉर्ड करें। तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए एक बटन आपको दिया गया है स्टार्ट रिकॉर्डिंग, यहाँ पे क्लिक करके भी दोस्तों आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग शुरू कर सकते हैं। हमने जो दोस्तों हॉट की सेट किया था शिफ्ट के साथ वन, जिससे कि हमारा रिकॉर्डिंग ऑन हो जाए, ठीक है, वो आप प्रेस कर देंगे यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ आ गया स्टॉप रिकॉर्डिंग, यानी कि जब हमने हॉट की प्रेस किया तो यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग होना शुरू हो गया। जब रिकॉर्डिंग होना दोस्तों शुरू हो जाएगा तो ओबीएस को आप मिनिमाइज कर देंगे और मिनिमाइज करने के बाद दोस्तों आप जो भी रिकॉर्ड करना चाहते हैं, जो भी एक्टिविटी करेंगे, यहाँ पे पीपीटी प्ले करेंगे या जो भी चीजें करेंगे, ये सारा चीज दोस्तों यहाँ पे रिकॉर्ड होता रहेगा। ठीक है, मान लीजिए कि आप पीपीटी से पढ़ाते हैं, जैसे कि यहाँ पे मैं एक पीपीटी ओपन कर लेता हूँ। ठीक है, तो इस तरह से आप जो है पीपीटी को ओपन कर लेंगे, पीपीटी ओपन कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों आप पीपीटी को प्ले करेंगे तो कुछ इस तरह से ये पीपीटी चलना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप पीपीटी से अगर आप पढ़ा रहे हैं और आपको यहाँ पे कुछ लिखना है तो कंट्रोल के साथ आप पी दबाएंगे तो इस तरह से यहाँ पे पेन आ जाएगा और यहाँ पे दोस्तों आप ग्राफिक पेन टैबलेट की मदद से कुछ भी लिख लिख करके पढ़ा सकते हैं। ठीक है, आपको नेक्स्ट स्लाइड में जाना है तो स्पेस की दबाइए, कीबोर्ड का जो स्पेस की होता है उससे आप नेक्स्ट स्लाइड में जा सकते हैं। और इस तरह से दोस्तों आप नेक्स्ट स्लाइड में आकर के यहाँ भी चीज़ों को एक्सप्लेन कर सकते हैं, ग्राफिक पेन टैबलेट से लिख लिख करके आप यहाँ पे पढ़ा सकते हैं। तो इस तरह से आप पीपीटी भी रिकॉर्ड कर सकते हैं या कंप्यूटर स्क्रीन भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे चलिए मैं स्किप कर देता हूँ। ठीक है, चलिए ये हमने कर लिया है और पढ़ाया हुआ खत्म हो गया। यहाँ से मैं पीपीटी को बंद कर देता हूँ। ठीक है, अब दोस्तों हमें क्या करना है, ओबीएस में आना है। ओबीएस में आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको स्टॉप रिकॉर्डिंग पे क्लिक कर देना है। तो इस तरह से दोस्तों आपका रिकॉर्डिंग होना स्टॉप हो जाता है। ठीक है, तो इस तरह से दोस्तों आप ओबीएस की मदद से कंप्यूटर स्क्रीन और पीपीटी दोनों ही रिकॉर्ड कर सकते हैं। ठीक है, अब बात करेंगे दोस्तों कि इसका आउटपुट कैसा है, ठीक है, इसका वीडियो कैसा बना है, इसकी क्वालिटी क्या है, तो आइए हम लोग देख लेते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, फाइल टैब पे क्लिक करना है। फाइल टैब पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है शो रिकॉर्डिंग, इस पे आपको क्लिक कर लेनी है। जैसे दोस्तों आप शो रिकॉर्डिंग पे क्लिक करेंगे तो ये फाइल रिकॉर्ड होकर के जहां भी सेव हुआ होगा वहां पे ये शो हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद दोस्तों आप इसे प्ले करके देख सकते हैं
कि हमारा रिकॉर्डिंग ऑन हो जाए। ठीक है, वो आप प्रेस कर देंगे तो यहाँ पे देखिए रिकॉर्डिंग होना स्टार्ट। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ आ गया स्टॉप रिकॉर्डिंग, यानी कि जब हमने हॉट की प्रेस किया तो यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग होना शुरू हो गया। जब रिकॉर्डिंग होना तो स्क्रीन भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे चलिए मैं स्किप कर देता हूँ। ठीक है।
तो दोस्तों आपने आउटपुट देखा कि यहाँ पे जो भी चीजें रिकॉर्ड हुआ है वो बहुत अच्छे से रिकॉर्ड हुआ है। तो दोस्तों अगर आप कंप्यूटर स्क्रीन रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो उसके लिए भी दोस्तों आप ओबीएस बड़े आराम से यूज कर सकते हैं। इसके लिए बस आपको क्या करना है, स्टार्ट रिकॉर्डिंग पे क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों आपको ओबीएस को मिनिमाइज कर देनी है। उसके बाद दोस्तों आपको जो भी करना है, यहाँ पे जो भी चीज़ें आप सिखा रहे हैं या जो भी चीज़ें आप पढ़ा रहे हैं या गूगल क्रोम ओपन कर रहे हैं, तो इस तरह से दोस्तों आप ब्राउजर को भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप कंप्यूटर स्क्रीन को भी बड़े इजीली OBS studio की मदद से रिकॉर्ड कर सकते हैं। ठीक है, रिकॉर्ड होने के बाद दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, OBS studio में आएंगे।
ठीक है, और यहाँ पे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे स्टॉप रिकॉर्डिंग पे क्लिक कर लेंगे। ठीक है, स्टॉप रिकॉर्डिंग पे क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए यहाँ पे रिकॉर्डिंग स्टॉप हो गया। उसके बाद हम लोग इसे प्ले करते हैं, फाइल पे क्लिक करेंगे, सो दिस रिकॉर्डिंग पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमें आउटपुट मिल जाएगा। चलिए हम इसे प्ले कर लेते हैं।
रिकॉर्डिंग पे क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों आपको ओबीएस को मिनिमाइज कर देनी है। उसके बाद दोस्तों आपको जो भी करना है, यहाँ पे जो भी चीज़ें आप सिखा रहे हैं या जो भी चीज़ें आप पढ़ा रहे हैं।
तो इस तरह से दोस्तों आप कंप्यूटर स्क्रीन को भी बड़े आराम से ओबीएस की मदद से रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो दोस्तों आप इसे यूज करें, आई होप कि ये आपको बहुत पसंद आएगा। बहुत लोग इसे यूज करते हैं इस तो आई होप दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर दोस्तों ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें। दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाए, क्योंकि दोस्तों मैं इस तरह के ट्यूटोरियल में अपने चैनल पर लेकर के आता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।